हेलो बच्चों, आज मैं हिंदी का अगला चैप्टर लेकर आया हूँ ऑब्जेक्टिव, और इस चैप्टर का नाम है Pragit aur Samaj. Pragit aur Samaj. तो चलिए हम देखते हैं इसके ऑब्जेक्टिव को, और मैं समझता हूँ कि आप अगर ध्यान से बारीकी से देखेंगे तो आपके ये ऑब्जेक्टिव क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए हम देखते हैं इसको। नामवर सिंह कौन, नामवर सिंह की कौन सी रचना है? तो नामवर सिंह की रचना यहाँ दिया हुआ है आपको, यहाँ पर ऑप्शन सी जो है Pragit aur Samaj, या इसको ऐसे भी कहा जा सकता है Pragit aur Samaj के लेखक कौन है? तो Namvar Singh, option number C Namvar Singh. या नामवर सिंह की कौन सी रचना है? तो Pragit aur Samaj. चलिए आगे देखते हैं, नामवर सिंह के गुरु कौन थे? तो ऑप्शन बी है हजारी प्रसाद द्विवेदी। हजारी प्रसाद द्विवेदी नामवर सिंह के गुरु हजारी प्रसाद द्विवेदी थे। अगला क्वेश्चन है, नामवर सिंह ने बीए तथा एमए की शिक्षा कहाँ से प्राप्त की? नामवर सिंह ने बीए तथा एमए की शिक्षा कहाँ से प्राप्त की? तो B H U, option number C B H U, B H U यानी कि बनारस यूनिवर्सिटी। प्रगीत कैसा काव्य है? प्रगीत कैसा काव्य है? तो प्रबंध काव्य। ध्यान देंगे बच्चों, प्रबंध काव्य, ऑप्शन नंबर सी प्रबंध काव्य। अगला क्वेश्चन है, दुनिया को हाथ की तरह गर्म और सुंदर होना चाहिए, यह किस कवि की कविता का अंश है? दुनिया को हाथ की तरह गर्म तथा सुंदर होना चाहिए, यह किस कवि तथा कविता का अंश है? तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ दिया गया है केदारनाथ सिंह, ऑप्शन ए केदारनाथ सिंह। अगला है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के काव्य सिद्धांत का आदर्श कौन सा काव्य है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल के काव्य सिद्धांत का आदर्श कौन सा काव्य है? तो ऑप्शन नंबर सी प्रबंध काव्य, प्रबंध काव्य। सहर्ष स्वीकार, सहर्ष स्वीकारा है कविता के रचयिता कौन है? सहर्ष स्वीकारा है कविता के रचयिता कौन है? मुक्तिबोध, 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 ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, सच्चे अर्थों में प्रगीतात्मकता का आधार क्या है? सच्चे अर्थों में प्रगीतात्मकता का आधार क्या है? तो ऑप्शन सी समाज के विरुद्ध व्यक्ति, समाज के विरुद्ध व्यक्ति। पर किसने यह पर किसने यह सातों सागर के पार एकाकीपन से ही मानो हार, यह किस कवि के कविता का अंश है? तो देखेंगे ऑप्शन नंबर ए में है शमशेर बहादुर सिंह, शमशेर बहादुर सिंह। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, नागा अर्जुन के काव्य संसार के प्रगीत नायक का व्यक्तित्व किस प्रकार का है? ध्यान देंगे बच्चों, नागा अर्जुन के काव्य संसार के प्रगीत नायक का व्यक्तित्व किस प्रकार का है? तो निष्कवय फक्कर, निष्कवय फक्कर, option number C, option number C. Namvar Singh को कविता के नए प्रतिमान पर साहित्य अकादमी पुरस्कार कब मिला था? तो उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में। ध्यान देंगे, नाम नामवर सिंह को साहित्य अकादमी पुरस्कार कब मिला? उन्नीस सौ इकहत्तर में। और किसके लिए? तो कविता के नए प्रतिमान पर। तनगैरी किसकी कविता है? तनगई ये स्पष्ट नहीं बच्चों, तो यह किसकी कविता है? तो नागा अर्जुन की, नागा अर्जुन की, ऑप्शन नंबर सी। नामवर सिंह 1970 में किस विश्वविद्यालय में हिंदी विभाग के अध्यक्ष पद पर प्रोफेसर के रूप में नियुक्त हुए? तो जोधपुर विश्वविद्यालय, ऑप्शन नंबर डी, जोधपुर विश्वविद्यालय। एक बार फिर से देखेंगे, नामवर सिंह 1970 में किस विद्या विश्वविद्यालय की, ध्यान देंगे, नामवर सिंह 1970 ईस्वी में किस विश्वविद्यालय में हिंदी विभाग के अध्यक्ष पद पर प्रोफेसर के रूप में नियुक्त हुए थे? तो जोधपुर विश्वविद्यालय। दूसरी परंपरा की खोज किसकी रचना है? तो नामवर सिंह की, option number B, Namvar Singh की। दूसरी परंपरा की खोज किसकी रचना है? तो नामवर सिंह। निम्नलिखित में से कौन सा प्रलय की छाया के कवि है? तो प्रलय की छाया, प्रलय की छाया की कवि है Jaishankar Prasad, option number C, Jaishankar Prasad. Tulsidas के रचयिता कौन है? तो Suryakant Tripathi Nirala, option number D है बच्चों, तुलसीदास के रचयिता सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। कविता के लिए प्रतिमान के लेखक है, कविता के लिए प्रतिमान के लेखक है कौन? नामवर सिंह, नामवर सिंह। बाज की दाढ़ में आदमी का खून लग चुका है, बाज की दाढ़ में आदमी का खून लग चुका है, यह किस कविता की पंक्ति है? तो तय तो यही था, ऑप्शन नंबर डी, तय तो यही था।
मैं तुम लोगों से दूर हूँ किसकी कविता है? मैं तुम लोगों से दूर हूँ किसकी कविता है? तो मुक्तिबोध की। मुक्ति बोध, ऑप्शन नंबर ए मुक्तिबोध। यह है नामवर सिंह का जन्म कब हुआ था? तो नामवर सिंह का जन्म 28 जुलाई 1927 को हुआ था, ऑप्शन नंबर ए। नामवर सिंह का जन्म 28 जुलाई 1927 को हुआ था। कौन सी पुस्तक नामवर सिंह की है? तो ध्यान देंगे, पृथ्वीराज रासो की भाषा। कौन सी पुस्तक नामवर सिंह की है? तो पृथ्वीराज रासो की भाषा, option number B, option number B. कौन सी पुस्तक नामवर सिंह की नहीं है? तो तिरिछ, ऑप्शन नंबर सी तिरिछ पुस्तक नामवर सिंह की नहीं है। राम की शक्ति पूजा किसकी कविता है? ध्यान देंगे, राम की शक्ति कविता किस, राम की शक्ति पूजा किसकी कविता है? राम की शक्ति पूजा निराला जी की कविता है, option number D, option number D जो बगल में है बच्चों आपके ऑप्शन यहाँ। Pragit aur Samaj के लेखक, तो अभी इसी की चर्चा के यही चैप्टर चल रहा है। Pragit aur Samaj के लेखक नामवर सिंह है, नामवर सिंह है। नामवर सिंह द्वारा लिखित Pragit aur Samaj क्या है? तो निबंध है, निबंध है। नामवर सिंह के द्वारा लिखित Pragit aur Samaj क्या है? निबंध है, निबंध है। आगे देखते हैं, नामवर सिंह, नामवर सिंह को किस कृत पर साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ? तो कविता के नए प्रतिमान पर। नामवर सिंह को किस कृत पर साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ था? तो कविता के नए प्रतिमान पर, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, नामवर सिंह प्रधान संपादक थे आलोचना त्रैमासिक के। नामवर सिंह प्रधान संपादक थे किसकी? तो आलोचना त्रैमासिक की, आलोचना त्रैमासिक, ऑप्शन नंबर डी। अगला है बच्चों, कामायनी के कवि है, कामायनी के कवि कौन है? प्रसाद, प्रसाद जी है, प्रसाद जी है। कामायनी के कवि कौन है? प्रसाद जी। लिरिक का पर्याय है, लिरिक का पर्याय है प्रगीत, लिरिक का पर्याय है प्रगीत, लिरिक का पर्याय है प्रगीत। तो हाँ बच्चों, यह मैं समझता हूँ आप इसको अगर सही ढंग से देख लिए, सुन लिए तो आपका हिंदी का ऑब्जेक्टिव कंप्लीट हो जाएगा। फिर अगले चैप्टर को लेकर हम अगले दिन आएंगे, अगले वीडियो में आएंगे। जब तक के लिए धन्यवाद।